जल्दी करिए टायर नंबर मिलान करिए को वही टायर है सुल्तानपुर में रोडवेज कर्मचारी अव्यद कमाई के चक्कर में विभाग को ही चूना लगाने में जुटे है जिसका जीता जग तस्बूत है ये टायर जिसे चोरी छिपे कबार में बेच दिया गया जानकारी के मुताबिक इस टायर की कीमत तकरीबन 35,000 से जादा है बावजूद इसके इसे महज 1200 में बेच दिया गया लेकिन जैसे ही इस बात का खुलासा हुआ तो पूरे महकमे में हरकम मच गया सरकारी विभाग में धांदले बाजी का ये जीता जागता नमूना सुल्तान पुर्जिले के अमहट में मौजूद रोडवेज वरक्शॉप का है जहां से कुछ दिनों पहले ये स्टेपनी गायब हुई थी इस स्टेपनी का सीरियल नमबर है 4721 और इसकी कीमत है 35,000 रुपे लेकिन इसे चोरी छिपे कबार में बेच दिया गया और वो भी महस 1200 रुपे में जैसे ही चोरी का पता चला तो विभाग में हडकंप मच गया और आरोपी ड्राइवर ने अपने साथियों की मदद से बैटरी रिक्षे पर रखकर चोरी किये गए टायर को वापस वरक्शॉप में पहुँचा दिया अरे जरा बुलाईये टायर वाले को यह देखिए वही टायर है या दूसरा है बुलाईये टायर का नंबर चेक करो जल्दी टायर नंबर चेक करो अरे थोड़ा टायर नंबर चेक करके मुझे बताओ इस मामले में चौकिदार की भूमी का भी संदिग्ध है क्योंकि चौकिदार ने टायर गायब होने के बावजूद रजिस्टर में टायर मौजूद होने की बात दर्ज की थी तो टायर मिल गया सुकला जी टायर मिल गया वलकनाइजर कौन है क्या नाम है वलकनाइजर इधार आईए सुल्तानपूर के वलकनाइजर आप हैं टायर इंस्पेक्टर सुबनाम अच्छा तो यह टायर जो गायब हुआ था मिल गया ना यह संजे सिंग राइबर सेकेंड हमें यह वीडियो विभाग के ही अधिकारी ने रिकॉर्ड किया था आपको बता दें कि आरोपी बस ड्राइवर ने इससे पहले भी काफी सामान चुराने की कोशिश की थी लेकिन उस वक्त वो धर लिया गया था इतना सब कुछ होने के बावजूद आरोपी ड्राइवर के खिलाफ कोई कारवाई नहीं की गई इससे साफ अंदाजे लगाया जा रहा है कि आरोपी की पहुँच कहा तक है यह खबर हमारे समवाद दाता नफीस खान ने कवर की है आपको यह खबर कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अगर आप यह खबर फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक करके पेज को फॉलो करें इसके अलावा अगर आप इस खबर से यूट्यूब के जरीए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना बिलकुल न भूलें नमस्कार मसल मॉप, प्योर्टी, पोटेंशी, एड़ परफेक्शन, फ्यूल फॉर जेंपियल्स सब्सक्राइब करें आपका अपना चैनल न्यूस टाइम नीशन और हर खबर सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं और हाँ, खबरे पसंद आजाएं तो लाइक और शेयर करना न भूलें